बिहार सरकार के शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर से जुड़े रामचरितमानस पर चल रहे विवाद के बीच राजद नेता सुरेंद्र प्रसाद यादव ने एक बयान देकर विवाद खड़ा कर दिया है। उन्होंने कहा है कि भाजपा चुनाव जीतने के लिए सेना पर हमले करवाती है। सुरेंद्र यादव नीतीश कुमार सरकार में सहकारिता मंत्री है। पटना में मंगलवार को बीजेपी के 2024 के लोकसभा चुनाव जीतने के दावे के बारे में मीडिया से सुरेंद्र प्रसाद यादव से सवाल पूछा तो उन्होंने कहा कि 2024 लोकसभा चुनाव के लिए उनकी पार्टी बीजेपी की चुनौती स्वीकार करती है। उन्होंने कहा 2024 में मैं बीजेपी का सुपड़ा साफ होने वाला है। मैं बीजेपी की चुनौती स्वीकार करता हूं। जब चुनाव आता है तो बीजेपी सेना पर हमले करवाती है और इस बार ऐसा लगता है कि बीजेपी किसी देश पर हमला करेगी। सुरेंद्र प्रसाद यादव का ये आरोप कि भगवा दल से चुनाव जीतने के लिए सेना पर हमले करवाए भाजपा को रास नहीं आ रहा है। बीजेपी प्रवक्ता अरविंद कुमार सिंह ने कहा है कि राजद ही अपराधियों और आतंकवादियों को संरक्षण देती है और राजद को सेना को विवाद में नहीं घसीटना चाहिए। भाजपा प्रवक्ता अरविंद कुमार सिंह ने कहा है कि भाजपा चुनाव जीतने के लिए सेना पर हमले नहीं कराती है, लेकिन सेना देश में आतंकवादियों को खत्म करती है। हम आतंकवादियों को आश्रय देने वाले पार्टी नहीं हैं। ये राजद है जो अपराधियों और आतंकवादियों को शरण देती है। राजद सत्ता की इतनी भूख है कि वे सेना को भी नहीं छोड़ती है। सेना देश की धरोहर है और सुरेंद्र यादव जैसे लोगों को सेना के खिलाफ बोलने के पहले दो बार सोच लेना चाहिए। सुरेंद्र प्रसाद यादव आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव और उनके बेटे तेजस्वी यादव के काफी करीबी माने जाते हैं। उन पर तीन दर्जन से ज्यादा आपराधिक मुकदमे दर्ज है, जिसमें हत्या से प्रयास।
इसमें जिस तरह से बीजेपी लगातार दावा कर रही है कि हम लोकसभा के रिकॉर्ड पर से जीतेंगे, क्या आपने कहा है?
सुपड़ा साफ है बीजेपी का।
सर, रुकिए नहीं,
सुपड़ा साफ है बीजेपी का।
अच्छा,
मैं बीजेपी का चुनौती स्वीकार करता हूं, सुपड़ा साफ है।
आपको लगता है कि बड़ी आशंका भी है क्या कि कुछ बड़ा खेल होगा या बीजेपी कुछ बड़ा कर सकती है, कोई बड़ा कुछ घटना होगा?
बीजेपी में जब चुनाव आता है तो ज्यादा से ज्यादा आर्मी पर हमला करता है। इस बार लगता है कि किसी कंट्री पर हमला करेगा।
समीक्षा बैठक में गांधी गोडसे।